हेलो दोस्तों, आप सभी का एक नए वीडियो में स्वागत है। और दोस्तों आज हम लोग Simple Present Tense के अंतर्गत थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे और कुछ नया सीखेंगे। तो आज का वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होने वाला है, आप लोग सभी इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। और दोस्तों यदि आप शुरू से इंग्लिश सीखना चाहते हैं तो लेसन वन से जरूर देखिए। इस चैनल पर मैं आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप सिखाता हूँ लेसन वाइज, ताकि आपको सीखने में आसानी हो और पढ़ाई बोझ न लगे। वैसे मेरा एक और चैनल है ऑल राउंड नॉलेज, जो कि काफ़ी फेमस है और उसमें फ़िलहाल 57 के सब्सक्राइबर्स है, यानी कि 57,000 और लगभग 50 लैक्स के करीब व्यूज होने वाले हैं। तो वह चैनल काफ़ी फेमस है। यदि आप कोई भी Tense सर्च करेंगे तो मेरा वीडियो ज़रूर मिल जाएगा ऑल अराउंड नॉलेज से। उस चैनल में वीडियोज आपको इधर उधर मिलेगा, उसमें मिक्स्ड कंटेंट है, लेकिन इस चैनल पर मैं आप लोगों को बिल्कुल शुरू से बता रहा हूँ लेसन वाइज। तो यह चैनल आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है। इस चैनल के साथ जुड़ जाइए, सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन भी मिलती रहे। ऑल नोटिफिकेशन जरूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि मैं जब भी कोई वीडियो अपलोड करूं तो वह मिस ना हो। तो चलिए दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग आगे बढ़ते हैं।
हेलो दोस्तों, एक नए वीडियो में आप लोगों का स्वागत है और आज हम लोग आगे बढ़ेंगे। इससे पहले मैंने आप लोगों को Simple Present Tense बता दिया था और कुछ बेसिक चीज़ें भी बता दी थी, और आज हम लोग इस लेसन में थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे और कुछ नया सीखेंगे। तो आज हम लोग वांट और लाइक का यूज सीखेंगे। तो किस तरह से आपको ट्रांसलेट करना है मैं आप लोगों को बताता हूँ। मान लीजिए आपको बोलना हो कि वह जाना चाहता है, वह जाना चाहता है। तो यहाँ पर देखेंगे कि एक वर्ब है जाना और एक वर्ब है चाहना। तो जिसमें ता लगा रहेगा, ते लगा रहेगा, ती लगा रहेगा, उसे ही पहले लिखना है आप लोगों को। बस मैं यह आप लोगों को समझा रहा हूँ अपने तरीके से। तो वह जाना चाहता है, वह का लिखेंगे ही। अब ही के बाद वांट आएगा। ही थर्ड पर्सन है सिंगुलर नंबर में, इसलिए वांट्स हो जाएगा, ही वांट्स। इसके बाद टू लिखेंगे और जाना का क्या होता है, go. He wants to go, वह जाना चाहता है। चलिए दोस्तों नेक्स्ट सेंटेंस की तरफ आगे बढ़ते हैं। मान लीजिए मैं घर जाना चाहता हूँ, मैं घर जाना चाहता हूँ, तो मैं का आई हो जाएगा, आई के साथ वांट लगेगा। और दोस्तों यहाँ पर एस ई एस नहीं लगाना है क्योंकि आई फर्स्ट पर्सन है। I want to go home, और हाउस लिखेंगे तो टू हाउस लिखेंगे, होम लिखेंगे तो प्रीपोजिशन यूज नहीं करना है। उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। मान लीजिए आपको बोलना हो उसे क्रिकेट खेलना पसंद है, और इसी सेंटेंस को आप इस तरीके से बोल सकते हैं, वह क्रिकेट खेलना पसंद करता है। दोनों ही सेंटेंस को हम लोग Simple Present Tense में बनाते हैं। तो उसे क्रिकेट खेलना पसंद है, उसे का ही लिखेंगे। पसंद करना का लाइक होता है और यहाँ पर लाइक्स हो जाएगा। ही थर्ड पर्सन सिंगुलर नंबर है। He likes to play cricket. मान लीजिए आपको बोलना हो मुझे गाना गाना पसंद है, तो यहाँ पर हो जाएगा मुझे का आई लिखेंगे, I like to sing a song. और जहाँ पर लाइक यूज होता है वहाँ पर आप I N G form भी लगा सकते हैं, जैसे ही लाइक्स प्लेइंग क्रिकेट, तो प्लेइंग क्रिकेट भी सही होगा। उसी प्रकार यहाँ पर I like singing a song भी सही होगा। मान लीजिए दोस्तों आपको बोलना हो वे लोग आना चाहते हैं, तो वे लोग इसका इंग्लिश लिखेंगे दे, और इसके साथ जो है भर में ए सी एस नहीं लगाना है। They want to come, वे लोग आना चाहते हैं। चलिए दोस्तों नेक्स्ट सेंटेंस की तरफ आगे बढ़ते हैं। मान लीजिए हम लोग देश की सेवा करना चाहते हैं। हम लोग यानी कि वी, और we first person है, यहाँ पर ए सी एस नहीं लगेगा। We want to, सेवा करना का सर्व होता है, सर्व अपना देश यानी कि our country, या सर्व द कंट्री भी लिख सकते हैं, यहाँ पर अपना नहीं है इसलिए। We want to serve our country यानी कि हम लोग अपने देश की सेवा करना चाहते हैं। मान लीजिए वह एक नेता बनना चाहता है, तो वह का ही लिखेंगे और यहाँ पर वांट्स हो जाएगा। He wants to become a leader. मान लीजिए आपको बोलना हो तुम पैसे कमाना चाहते हो, तो यहाँ पर हो जाएगा you, you want to earn money. तुम पैसा कमाना चाहते हो, you want to earn money. चलिए दोस्तों नेक्स्ट सेंटेंस की तरफ आगे बढ़ते हैं। मान लीजिए आपको बोलना हो मैं तुम्हारे पास जाना चाहता हूँ, तो यहाँ पर हो जाएगा I want to go to you, तुम्हारे पास का हो जाएगा टू you. और दोस्तों आज का आखिरी सेंटेंस लेते हैं। मान लीजिए भारत मैच जीतना चाहता है, तो भारत का इंडिया हो जाएगा। यह एक कंट्री है इसलिए वांट्स यूज करेंगे। India wants to win the match. उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आज का लेसन आप लोगों को समझ में आ गया होगा और इसी तरह से इंग्लिश सीखने के लिए आप लोग सभी मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और लेसन वाइज ज़रूर देखिएगा। यदि आप बिल्कुल शुरू से सीखना चाहते हैं तो लेसन वन से ज़रूर देखेंगे, एक भी लेसन मिस नहीं करें। सभी लेसन में कुछ ना कुछ अच्छी जानकारी है। All right dear students and friends, thanks for watching. Have a great day, enjoy yourself.